नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट शो आरोग्य मंत्र में। मैं हूं नीरजा। रेशमी जुल्फे, शरबती आंखें, आखिर हर कोई चाहता है, हर इंसान ये चाहता है कि वो हमेशा जवान रहे, खूबसूरत रहे। लेकिन क्या ऐसा वाकई में पॉसिबल है? क्या ऐसा संभव है? आइए ये सवाल पूछते हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान से। डॉक्टर साहब नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार जी, शुक्रिया।
डॉक्टर साहब, आज का जो हमारा विषय है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही दिलचस्प है।
जी।
जैसा मैंने कहा कि हर इंसान हमेशा जवान रहना चाहता है, कोई नहीं चाहता कि मैं वृद्धावस्था की तरफ जाऊं।
हम्म जी। हम्म
तो क्या ऐसा वाकई में पॉसिबल है और Ayurveda इसके बारे में क्या कहता है, आज इस रहस्य को हम आपसे जानेंगे।
जी।
लेकिन उससे पहले मैं बता दूं दोस्तों को Jiva Ayurveda के टेलीमेडिसिन सेंटर का नंबर वो है zero one two nine four zero four zero four zero four. दोस्तों आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और किसी भी रोग से लेकर अगर आपके जहन में कोई भी सवाल है तो आप चिंता ना करें, आप इस नंबर पर कॉल कीजिए। Jiva Ayurveda के डॉक्टर्स आपसे बात करेंगे और विस्तार में आपको समझाएंगे आपके रोग का कारण और बताएंगे उसका निवारण। जी डॉक्टर साहब, तो सबसे पहले आप हमें बताइए क्या ये संभव है Ayurveda के अनुसार?
देखिए, सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि ये जो जवां बने रहना या old age या बुढ़ापा क्यों आता है। ये सत्य है कि कोई भी व्यक्ति बूढ़ा नहीं होना चाहता, लेकिन सभी लोगों की जो है उम्र ढलती है, बुढ़ापा भी आता है, तो ये एक सत्य सत्य बात है।
हम्म।
लेकिन इसको क्या रोका जा सकता है या इसको डिले किया जा सकता है, इस पर थोड़ा डिस्कशन हम कर सकते हैं। उसके लिए हमें जानना पड़ेगा सबसे पहले कि एजिंग होती क्या है, हम क्यों बूढ़े होते हैं। दूसरा, फिर क्या-क्या उसके लक्षण होते हैं जो ताकि ताकि समझ में भी आए कि अब मैं बूढ़ा होने लगा हूँ। और तीसरी चीज़, क्या उसके सॉल्यूशन होते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो है, Ayurveda में डेफिनेटली एक स्पेशल ब्रांच है जिसको हम कहते हैं द साइंस ऑफ रिजुवनेशन या ब्रांच ऑफ रिजुवनेशन, रसायन शास्त्र उसको कहा गया है। यद जरा व्याधि नाशनम तद रसायनम, ऐसा लिखा है कि जो बुढ़ापे को और बीमारियों को दूर रखे आपसे, उसको रसायन कहते हैं। तो ऐसे फॉर्मुलेशंस बहुत हैं Ayurveda में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमेशा जवां बने रहें। Ayurveda में भी आपकी एक एक्सपायरी डेट दी गई है, हमारे शरीर की एक एक्सपायरी डेट होती है।
<laughs> जी। हम्म।
Ayurveda में कहा है और ये लिखा है कि इस, इस युग में, कलयुग में मैक्सिमम सौ साल तक कोई व्यक्ति जीवित रह सकता है। लेकिन धीरे धीरे आजकल का खान पान अगर हम देखें तो सौ साल तो बहुत कम लोग जीते हैं आजकल। अगर आप पिछहत्तर अस्सी तक जिएं वो भी एक अच्छी बात मानी जाती है आज के युग में, क्योंकि आज हमारा जो वातावरण है इतना वो प्रदूषित हो चुका है, हमारे भोजन में इतने केमिकल्स हैं, हमारे जो मानसिक तनाव मुख्य रूप से जो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि वो हमारे शरीर में जो एजिंग प्रोसेस है उसको बहुत फास्ट कर देता है।
तो एजिंग होती क्या है? हमारे शरीर में नियमित रूप से धातु का निर्माण होता है। हम आपको बार बार कहते हैं कि हमारे शरीर में सात धातु हैं, या उसको मॉडर्न भाषा में समझें तो हमारी बॉडी में टिश्यूज़ बनती हैं, सेल्स, नई सेल्स बनती हैं और पुरानी सेल्स टूटती रहती हैं। तो ये आपकी देखना है कि अगर सेल्स का निर्माण या धातु का निर्माण अधिक है और उसका डिस्ट्रक्शन कम है तो आप जवान बने रहते हैं। लेकिन जैसे जैसे धातु निर्माण कम होगा या सेल्स का डिस्ट्रक्शन जो है वो ज़्यादा होगा और उनका प्रोडक्शन कम होगा, तो फिर वो एजिंग के लक्षण आपको आने लगेंगे। और वो लक्षण क्या-क्या हैं उनके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा सिंपल भाषा में आपको ये जानना जरूरी है कि शरीर की एक क्रिया है, उसमें सेल्स बनती हैं और सेल्स डिस्ट्रॉय होती हैं।
तो यहाँ से जी। हम्म हम्म।
लेकिन डिस्ट्रॉय होने वाली सेल्स जब ज़्यादा हों या टिश्यूज ज़्यादा हों और बनने वाली कम हो, तो फिर आपके चेहरे पर, आपके शरीर पर एजिंग के कुछ लक्षण दिखने लगते हैं।
और वो है कभी-कभी आपको उम्र से पहले भी बुढ़ापा आ जाता है, ये उसका कारण है।
उससे पहले भी होता है और उसको रोकने के लिए कुछ Ayurveda में अच्छे जो है नुस्खे बताए हैं, कुछ रसायन औषधियाँ हैं और कुछ सिंपल आपके जीवन शैली में कुछ चीज़ें हैं जिनको आपको समझना चाहिए, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन करें।
जी। जी, हम ज़रूर जानेंगे वो रहस्य के नुस्खे, लेकिन आइए पहले हम बात करते हैं हमारे शो के पहले कॉलर से। नमस्कार जी। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, अपना नाम बताइए।
मेरा नाम पंकज गोयल है।
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं गुजरात से बोल रहा हूँ।
ठीक है, पूछिए डॉक्टर चौहान से अपना क्वेश्चन।
हेलो।
जी बोलिए पंकज जी।
हेलो सर, कैसे
मैं बहुत अच्छा हूँ, आप कैसे हैं?
सर आपका मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, पता है सर?
अरे क्या बात है, बताइए।
सर मैं आपका हर शो देखता हूँ, पता है?
बताइए क्या प्रश्न है आपका आज, क्या क्या सेवा की जाए आपकी?
आ, मैं हूँ मैं नाइनटीन ईयर का हूँ।
जी।
ठीक है, और मेरी हाइट जो है बहुत कम है एक्चुअली, फाइव फाइव है।
अच्छा अच्छा।
ठीक है, ठीक है, और तो इसके लिए क्या हो सकता है कि अगर मैं अपनी हाइट बढ़ाना चाहूँ तो?
देखिए अभी आप 19 साल के हो गए हैं। जनरली वैसे ये एज वो है कि इस तक, इतनी एज तक हाइट जितनी बढ़नी होती है बढ़ लेती है। लेकिन हमने, जैसा हम कई बार कहते हैं कि हमारे यहाँ काफ़ी बड़ा डेटाबेस हमने इकट्ठा किया है, रिसर्च भी हम करते हैं, हम ये भी देखते हैं कि कौन से रोग में किस तरह से कहाँ तक आराम आता है, ये सब चीज़ें हमारे यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से रिकॉर्ड की जाती हैं और हम चाहते हैं कि इसको आगे चल के हम पूरे दुनिया में इसको फैलाएं, Ayurveda को अच्छी तरह से स्थापित करें। तो मैंने तो ये देखा है कि 20 साल तक कभी-कभार लोगों की हाइट बढ़ सकती है। Ayurveda में कुछ औषधियाँ हैं, ऐसी औषधियाँ हैं, वो कोई ऐसा जादू नहीं है। किस पर काम करती हैं? वो आपके जो है एंडोक्राइनल सिस्टम को दुरुस्त करती हैं, आपके शरीर में जो ग्रोथ हार्मोन्स जो बन रहे हैं अगर वो कम बन रहे हैं उनको थोड़ा सा नरिश करती हैं। तो वो चीज़ें अगर आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। अभी एक साल है आपके पास मेरी दृष्टि से, अगर आप 20 या 20 के ऊपर के अगर आप हो गए होते तो मैं आपको मना कर देता है, नंबर एक। दूसरी चीज़, थोड़ा सा कोशिश अगर करना चाहते हैं तो कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करिए, जैसे ताड़ासन होता है, आप कोई बास्केटबॉल या वॉलीबॉल खेलें, अभी जवान है, खेलने की उम्र है आपकी, जंपिंग करें, रोप जंपिंग करें, तो उससे भी फर्क पड़ता है। तो ये चीज़ें हैं, लेकिन कोई ऐसा जादू नहीं है। आपको मैं स्पष्ट बता दूं, कई लोग कहते हैं कि जी कोई ऐसी दवाई दे दो इससे ये हो जाए, ऐसी दवाई वही होती है जो रोग को समझ करके, उसके कारण को समझ करके दी जाए और उसके सही तरीके से जो पूरा पैथोजेनेसिस है रोग का उसको समझ करके दी जाए। तो ये आप थोड़ा सा कोशिश करना चाहें तो कर सकते हैं। साथ में एक बड़ी अच्छी जड़ी है Ayurveda में अश्वगंधा, जिसको हम कहते हैं, अश्वगंधा का सेवन भी आप कर सकते हैं। अश्वगंधा जो है वो पूरा एक रसायन है, रिजुवनेट करती है बॉडी को, अच्छी शक्ति देती है, उसका भी प्रयोग आप कर सकते हैं। एक एक चम्मच चूर्ण जो है दिन में दो बार खाएं या एक बार भी अगर लें रात को दूध के साथ, तो उससे आपको बॉडी में स्फूर्ति भी आएगी, चुस्ती फुर्ती भी आएगी, ताकत भी आएगी।
ठीक है पंकज जी, और ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप 19 साल के हैं, आप यंग हैं और आप एक Ayurveda का शो देखते हैं और नियमित रूप से देखते हैं। नो डाउट इसका बहुत बड़ा श्रेय डॉक्टर प्रताप चौहान को जाता है, क्योंकि वो इतने अच्छे से हमें समझाते हैं, इतनी सरलता से हमें समझाते हैं कि हमारी रुचि उस शो में अपने आप बन जाती है। तो Pankaj, this is really good, thank you for calling us. तो दोस्तों, अब वक्त आ गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक में जाने से पहले मैं फिर से याद दिला दूँ आपको हमारा नंबर जो इस समय आपके टीवी के स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, और वो नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four. मिलते हैं आपसे एक ब्रेक के बाद।
अरे क्या हुआ?
ये जोड़ों का दर्द ठीक ही नहीं हो रहा है। सब कुछ तो ट्राई करके देख लिया।
Ayurveda भी?
आजकल अच्छे वैद्य मिलते कहाँ हैं, हिमालय ही जाना पड़ेगा।
चलो।
नमस्कार, मैं Jiva Ayurveda से डॉक्टर वैद गुप्ता बोल रहा हूँ। जीवा टेलीमेडिसिन के पास हैं 125 से ज्यादा आयुर्वेदिक डॉक्टर जो उपलब्ध हैं फोन पर। आर्थराइटिस, पेट, बीपी या अन्य कोई समस्या, जीवा के पास है उपचार। दवाइयाँ मिली ना, अब कैसी हैं आप?
जिंदगी बदल गई।
जीवा आयुर्वेदिक उपचार आपके द्वार।